नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Interior Contractor यूट्यूब चैनल में। और आज कॉन्ट्रैक्टर साहब की गाड़ी जा रही है m3m flora। और m3m flora में मैं आपको दिखाने वाला हूँ अपनी दो दो साइट। एक साइट हमारी चल रही है सिक्सटीन फ्लोर पे, जिसको मेरी टीम को तीन हफ्ते हो गए हैं काम करते हुए, और एक साइट हमारी चल रही है टेंथ फ्लोर पे, जिसमें मेरी टीम चार हफ्तों से लगी पड़ी है। तो मैं आपको दिखाना चाहता हूं अपनी टीम की प्रोग्रेस। साथ ही साथ आपको बताऊंगा किस तरीके से हम वार्डरोब के ढांचे बनाते हैं, किस तरीके से सीलिंग का काम करते हैं और किस तरीके से लाइटिंग करते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप आए हैं हमारे चैनल पे पहली बार और रखते हैं शौक इंटीरियर से रिलेटेड वीडियो देखने का, तो तुरंत सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल Interior Contractor को और बन जाइए इंटीरियर चैंपियन। और कदम से कदम मिला के साथ चलिए हमारे विजन के मिशन पे, जो कि है भारत का हर घर सुंदर, हर घर जगमगाए। चलिए अब साइट पे चला जाए। सो फ्रेंड्स, इस समय मैं हूँ सिक्सटीन फ्लोर पे और आपको दिखाता हूँ मेरी टीम ने यहाँ पे क्या-क्या काम कर लिया है। आ जाओ मेरे साथ। तो दोस्तों, इस समय मैं एंट्री करके सबसे पहले आया हूँ ड्राइंग डाइनिंग में। यहाँ मेरी टीम ने फॉल सीलिंग कर दी है। ये चारों तरफ पट्टे वाली फॉल सीलिंग है, थोड़ी सी गीली है क्योंकि इस वेदर में सूखने में टाइम लगता है। और इस प्रोजेक्ट पे जैसा कि मैंने आपको बताया थर्ड वीक है हमारा। और ये देखिए सोफे के बैक की मोल्डिंग बहुत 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 बढ़िया लग रही है। अगेन थोड़ी सी गीली है, अभी सूखने वाली है। और अब मैं आपको ले चलता हूँ गेस्ट बेडरूम में। यस, गेस्ट बेडरूम में हम आपको बताएं तो ये मेरी टीम ने फॉल सीलिंग का पट्टा बना दिया है। लंच टाइम है, ये सब गए हुए हैं, मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ। इसके बाद अलमारी का स्ट्रक्चर भी बना दिया है। ये देख सकते हैं, ये एक एडिशनल अलमारी है क्योंकि ये गेस्ट रूम है तो यहाँ पे एडिशनल स्टोरेज की रिक्वायरमेंट को हमने मीट किया है। और ये एक मेन अलमीरा है, ये आप देख सकते हैं। स्ट्रक्चर बनाया है, आईएसआई मार्क प्लाई में हमने स्ट्रक्चर बनाया है, बिल्कुल मजबूत प्लाई है, आप देख सकते हैं। और इस तरीके से ये अलमारी की ड्राइंग है। और यहाँ पे जहाँ पे मैंने अभी कैमरा करा हुआ है, यहाँ पे आना है एक मंदिर। Yes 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 yes. चलिए दोस्तों, अब आपको दिखा देता हूँ मास्टर। अब मैं एंट्री कर रहा हूँ मास्टर बेडरूम में और ज़रा मैं इसको पॉइंट फाइव पे करता हूँ। यस, तो देखिए फॉल सीलिंग बिल्कुल तैयार है, अगेन एल शेप की। और यहाँ मैंने बढ़िया सा एक राउंड दिया है डिज़ाइन के अंदर, जो कि आपको बहुत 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 बढ़िया लगेगा। और जो बाथरूम का गेट है, इसको हम बहुत बढ़िया तरीके से कैमोफ्लेज करना चाहते हैं। और यहाँ पे आ रही है स्टडी टेबल। स्टडी टेबल के ऊपर ओवरहेड। एक बार ज़रा आपको इसकी थ्री डी मंगवा के दिखाता हूँ। कंप्यूटर जी थ्री डी हाजिर हो मास्टर बेडरूम के बैक वॉल की। खटैक, आय हाय हाय, देखो क्या फर्स्ट क्लास थ्री डी है। और यहाँ सामने हम बना रहे हैं अलमीरा।
एक अलमीरा जहाँ पे जगह मिली है वो, और एक अलमीरा उसके आगे बड़ी। अभी हमारे क्लाइंट जो हैं वो गए हैं बाहर क्रूज़ पे घूमने, जब वो आ जाएंगे तो हम इसका स्ट्रक्चर फाइनल करेंगे और आपको अपडेट करेंगे। और ख़ास बात ये पेलमेट देखिए, बिना सीलिंग के हमने पीओपी का पेलमेट बनाया है, क्या मस्त, कितनी सफाई से बनाया है। अब आपको दिखाता हूँ इस प्रॉपर्टी के अंदर मेरा फेवरेट रूम जो कि है किड्स रूम। तो सबसे पहले ये देखिए सीलिंग पे पेलमेट, और उसके बाद आप देख सकते हैं फॉल सीलिंग हमने किस तरीके से करी है। ऐसी स्पेशल फॉल सीलिंग हमने यहाँ पे इसलिए करी है क्योंकि यहाँ पे आना है कॉर्नर बेड। बहुत लाजवाब है इस कमरे की थ्री डी। और कॉर्नर बेड के साथ यहाँ पे आनी है एल शेप वाली स्टडी टेबल। एक बार ज़रा आपको थ्री डी दिखा देता हूँ। कंप्यूटर जी ज़रा बेड बैक की टीवी हाजिर हो कॉर्नर बेड की, खटैक, ये देखिए। कंप्यूटर जी ज़रा स्टडी टेबल वाली साइड की थ्री डी हाजिर हो, खटैक, ये देखिए दोस्तों। तो चलिए फ्रेंड्स अब मैं आपको ले चलता हूँ टेंथ फ्लोर पे। तो दोस्तों इस समय मैं आ गया हूँ टेंथ फ्लोर पे। किसी को पता नहीं है मेरी टीम को कि मैं यहाँ पे दोबारा आया हूँ, तो मैं आपको चुपके से ले चलता हूँ और चुपके से छापा मारते हैं कि मेरे पीछे ये काम भी करते हैं कि नहीं। सो गाइस टेंथ फ्लोर पे मेरी टीम को काम करते हुए फोर वीक्स हुए हैं और आप देख सकते हैं फोर वीक्स में मेरी टीम ने किस स्टेज पे काम को पहुंचा दिया है। आज हमने लैमिनेट भी सेलेक्ट करी और लैमिनेट सेलेक्ट करते समय क्लाइंट ने हमारी तारीफ़ भी करी है थोड़ी, वो भी आपको दिखाएंगे। और ये देखिए आप, फॉल सीलिंग का काम हो गया है। सीओबी कितनी बढ़िया तरीके से मेरी टीम ने यहाँ लगाई है, क्या इफेक्ट आया है सीओबी लाइटिंग का, ये आप देख सकते हैं। ज़बरदस्त ज़बरदस्त। क्लाइंट की मेरी डिमांड थी सर ड्राइंग डाइनिंग होटल जैसा लगना चाहिए, तो आपको होटल जैसी लुक मिलेगी। और आपको दिखाता हूँ यहाँ पे हम बना रहे हैं क्रॉकरी यूनिट, ये देखिए ज़बरदस्त आने वाला है। क्रॉकरी यूनिट की भी थ्री डी रिवाइज्ड हो रही है। और यहाँ पे हम बना रहे हैं बार, ये बार भी हम वैसा बना रहे हैं जैसा बीपीटीपी में हमने बनाया था। तो आपको जब ये पूरा बन जाएगा समझ में आएगा। अभी ये इस तरीके से हमारी टीम ने रफ ढांचा इसका बनाया हुआ है। आज हमने इस ढांचे में कुछ मॉडिफिकेशन डिस्कस करी है। और चलिए अब मैं आपको दिखा देता हूँ kids bedroom. So guys kids bedroom में यहाँ पे हमने एक स्लाइडिंग अलमारी बनाई है और ऊपर वाले प्रोजेक्ट में हमने आईएसआई मार्क प्लाई लगाया। यहाँ पे हमारे क्लाइंट ने सेंचुरी सैनिक का डिमांड किया है, तो सेंचुरी सैनिक की प्लाई हमने यहाँ लगाई है। दोनों ही प्लाई अपने अपने ग्रेड में बढ़िया हैं। और इस तरफ आना है हमारा बेड। बेड के पीछे जो ये वाली मोल्डिंग है ना, हाँ ये आज हमारी मीटिंग में चेंज हो गया, कैंसिल हो गई है। यहाँ पे हम वॉलपेपर लगाएंगे। वो एक छोटी सी स्टडी टेबल है, स्टडी टेबल की ओवरहेड यूनिट है। और यहाँ पे बनाई है हमने बढ़िया सी फ़ोटो वॉल के लिए मोल्डिंग और यहाँ पे बनेगा एक ड्रेसर। ये ड्रेसर में भी आज मॉडिफिकेशन हुआ, ये यहाँ से यहाँ तक 12 इंच का है और अब हम इसको 6 इंच का कर देंगे, प्लस इधर से हटा के हम सोच रहे हैं इसको मदर रूम में प्लेस करें। चलो दोस्तों आपको मैं ले चलता हूँ मदर रूम में पहले। यस, मदर रूम बहुत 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 बढ़िया फॉल सीलिंग हो गई है, आप देख सकते हैं। पैनल लाइट्स हमने यहाँ पे लगाई हैं। बेडरूम में हम सीओबी लगाना प्रेफर नहीं करते हैं, सीओबी की रोशनी पढ़ाई के लिए अच्छी नहीं होती। ये है एक अलमारी, आप देख सकते हैं इसका भी स्ट्रक्चर रेडी है। और यहाँ पे एक हमने कट निकाला है अलमारी में, इसको हम प्यार से बोलते हैं अधकटी अलमारी। और यहाँ पे बड़ी डिज़ाइनर लैमिनेट लगेगी। ये इसका एलिवेशन देख सकते हैं। ये बेड है, बेड के उस तरफ लूवर है, इस तरफ ये अधकटी अलमारी है जहाँ पे ओपन सेल्फ आएगा। लाइटिंग भी करेंगे यहाँ पे, यहाँ लूवर्स आ जाएंगे। और ये हमारी एक मेन अलमीरा है। और यहाँ पे जो ड्रेसर किड्स रूम से हमने आपको बताया था ना, जो 12 इंच था, 6 इंच करके उधर लगाएंगे। और जो यहाँ पे ये बैकलिट मिरर वाला ड्रेसर था, इसको किड्स रूम में ले जाने का सोच रहे हैं। और ये बन रही है टीवी कैबिनेट। टीवी कैबिनेट हमारे क्लाइंट अविरल जी ने मदर रूम बड़े प्यार से बनवाया है और हमेशा जब भी हम इस रूम में डिस्कशन करने आते हैं सर के साथ, हमें बहुत अच्छी फील आती है। चलिए अब आपको दिखाता हूँ मास्टर बेडरूम। सो गाइस, ये मैं आ गया हूँ मास्टर बेडरूम में और यहाँ की फॉल सीलिंग देखिए, एकदम चकाचक, चारों कोने राउंड है। ये देखिए बाहर बालकनी में ही घूमते रहते हैं कुछ मिस्त्री। और ये देखिए अलमारी का ढांचा बन गया है, एक अलमारी है और एक यहाँ पे एडिशनल अलमारी है, एडिशनल अलमारी है। अगर आपका फ्लोरा में फ्लैट है तो मुझे कमेंट में ज़रूर लिख के बताइएगा कि ये अलमारी हमने किस तरीके से निकाली है, क्योंकि उस तरफ गेट था और हमने क्या किया कि ये इतनी बड़ी अलमारी यहाँ पे निकल गई एल शेप की जगह, और यहाँ पे आ रही है टीवी कैबिनेट। बहुत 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 बढ़िया थ्री डी व्यू है यहाँ का। एक बार कंप्यूटर जी जरा अलमारी की साइड और टीवी कैबिनेट का थ्री डी व्यू हाजिर हो, खटैक। ओए होए होए, देखिए दोस्तों ज़बरदस्त। और ये है बेड बैक, बेड बैक अभी तैयार हो रहा है और वहाँ पे स्टडी है, स्टडी के ऊपर ओवरहेड है। कंप्यूटर जी जरा मास्टर बेडरूम बेड बैक की थ्री डी हाजिर हो, खटैक। ओए होए होए, देखो जी क्या लाजवाब है। तो दोस्तों कैसी लगी आपको मेरी दोनों साइड, कमेंट में मुझे ज़रूर लिख के बताइएगा। और हम अपने काम में क्या इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं ये भी आप हमें बताइएगा। और अब आपको बताने वाला हूँ कि हमारे क्लाइंट ने हमारी कैसे फीडबैक दी जब हम लैमिनेट सेलेक्ट करा रहे थे उनके साथ फ्लोरा के क्लब हाउस पे बैठ के। वो क्लिप बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, तो वो अनमोल है। तो चलिए अब चलते हैं अविरल लांबा जी के पास। खड़ा है। नमस्कार दोस्तों, आज मेरे साथ हैं मेरे क्लाइंट अविरल लांबा जी और सर ने मुझे m3m flora में काम दिया है। आज हम लैमिनेट सेलेक्ट कर रहे थे और काम दिए हुए अभी वन मंथ हुआ है। मैं सर से एक छोटी सी फीडबैक चाहता हूँ हमारे काम की क्वालिटी की और हमारे काम की स्पीड की। Over to you Lamba ji.
तो अभी 29 डेज हो गए हैं आज एंड जिस स्पीड में काम हो रहा है, मेरे को तो ऐसा लग रहा है कि शताब्दी की तरह हो रहा है। तो जब भी <laughs> मैं फ्लैट पे जाता हूँ, कम से कम 10-15 लोग मेरे को दिखते हैं, तीन चार इलेक्ट्रीशियन होते हैं। इनफैक्ट अभी आज 29 डेज हुए हैं एंड सारे फ्लैट के अंदर लाइट्स लग गई हैं, सी ओ बीज लग गई हैं, जो ऊपर लाइट्स लगनी थी वो भी लग गई हैं। वुड वर्क ऑलमोस्ट फिनिश्ड है, सारा स्ट्रक्चर रेडी है। आज बस धीरज जी ने बोला है कि लैमिनेट सेलेक्ट करनी है। तो मेरे को ऐसा लग रहा था कि तीन महीने लगेंगे, बट जिस स्पीड से काम चल रहा है तो वो सच में शताब्दी की स्पीड है।
Thank you thank you sir. तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हमारी यही कोशिश थी आपको बताना कि इंटीरियर का काम एक घर में किस तरीके से होता है और हमारी टीम किस तरीके से काम करती है। और अगर आप भी लोकेटेड हैं दिल्ली एनसीआर में और करवाना चाहते हैं अपने घर में ठीक ऐसा ही इंटीरियर, तो आप मुझे और मेरी टीम को लिख सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है interior contractor India at the rate Gmail dot com, या फिर आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं W W dot Dheeraj Arora dot com पर। और हमारी एक किताब है होम इंटीरियर ब्लंडर, जो हर एक होम ओनर को पढ़नी चाहिए अपने घर में इंटीरियर शुरू कराने से पहले, ताकि आप वो जनरल मिस्टेक्स ना करें जो 90% ऑफ होम मेकर करते हैं पहली बार जब वो अपना घर इंटीरियर कराते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में इस किताब का लिंक है, आप जाके उसको फ्री में डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। मैं जल्दी मिलूंगा आपसे एक और वीडियो में, क्योंकि मकसद सिर्फ इतना सा है, आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और हाँ, इंटीरियर ज़रूर कराते रहें। Bye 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 friends.